सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बटन को दबाइए और उसे दबाने के बाद बेल आइकन के बटन को दबाइए ताकि आने वाले नए वीडियोज के अपडेट्स आपको रेगुलरली मिलती रहे।
दोस्तों, गुरुवार का दिन गुरु यानी बृहस्पति को समर्पित होता है। इस दिन लोग अपनी मनोकामनाएं पूरी करने के लिए बृहस्पति के मंदिरों में जाते हैं और उन्हें उनके पसंद की कुछ वस्तुएं भेंट करते हैं। गुरु बृहस्पति को पीला रंग सबसे प्रिय है, इसलिए उन्हें पीले चावल, पीली मिठाई और पीले वस्त्र भी अर्पित किए जाते हैं और इन चीज़ों को दान भी किया जाता है। यदि आपके जीवन में कई मुश्किलें हैं और आपके बिगड़े हुए काम नहीं बन पा रहे हैं या आपको हर काम में असफलता का मुंह देखना पड़ रहा है, तो आप गुरुवार के दिन ये खास और सरल उपाय कर सकते हैं। इस उपाय से न केवल आपकी किस्मत बदल जाएगी, बल्कि आपके सभी बिगड़े काम भी बन जाएंगे। हालांकि ये उपाय करने में तो काफ़ी सरल होते हैं, लेकिन इनका असर उतना ही प्रभावशाली होता है। इसके अलावा ये व्यक्ति के ग्रहों के बुरे प्रभाव को कम करते हैं और उन्हें खत्म भी कर देते हैं। तो चलिए अब आपको इस खास उपाय के बारे में विस्तार से बताते हैं, जो आपको केवल गुरुवार के दिन ही करने हैं। सबसे पहले उपाय के अनुसार गुरुवार के दिन थोड़ा सा गुड़ ले और उसे गाय को खिला दे। इसके बाद भगवान विष्णु जी के मंदिर जाकर उन्हें पीले फूल अर्पित करे। इसके साथ ही भगवान विष्णु के सामने हाथ जोड़कर अपनी मनोकामना पूरी करने की प्रार्थना भी करे। इसके अलावा प्रार्थना करने के बाद मन ही मन ये प्रण भी ले कि कार्य पूरा होने के बाद आप किसी गरीब व्यक्ति को वस्त्र दान करेंगे या पुस्तक दान भी देंगे। ऐसे में आप अपनी क्षमता के अनुसार कुछ भी दान में दे सकते हैं। इस उपाय को करने के बाद आप खुद देखेंगे कि आपका कार्य कैसे आसानी से संपन्न हो जाएगा। अब यूं तो ये बहुत ही सरल सा उपाय है, लेकिन इसका प्रभाव आपको जल्दी ही देखने को मिल जाएगा। ज्योतिष शास्त्र में भी इस उपाय को काफी प्रभावशाली माना गया है। इसके साथ ही इस बात का ध्यान रखें कि अगर आप ये उपाय गुरुवार के दिन करेंगे तो इसका फल आपको जल्दी ही मिल जाएगा और भगवान विष्णु भी आपसे काफी प्रसन्न होंगे। दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि भगवान विष्णु की कृपा आप पर हमेशा बनी रहे। दोस्तों, अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया है तो कमेंट बॉक्स में जय लक्ष्मी नारायण अवश्य लिखें।